Hello everyone, स्वागत आप आपका मेरे चैनल पर तो फ्रेंट्स आज में आपसे बहुत ही खुपसूरत नेक डिजाइन शेयर करने वाली हूँ तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स ये एक उरती है, इसका मैं नेक डिजाइन बनाने वाली हूँ तो इसके लिए मैंने लिया है ये कपड़ा जो की 10 इंच लंबाई 10 इंच इसकी चोड़ाई है तो सबसे पहले हम इस पे नेक ड्रो करेंगे और इसमें मैंने पहले से ही पेपर पेस्टिंग चिपका लिये प्रेस से तो सबसे पहले मैं इसको क्या करूँगी, इस तरीके से डबल कर लूँगी, अब यहां से चोड़ाई लेंगे नेक की, जो की 3.5 इंच लेंगे हम, और ये वाला जो नेक हमारा बन के तैयार होगा, वो 8 इंच तक इसकी लैंथ रहेगी, तो एक 8 इंच पे भी मैं इस तरीके स और इसका बॉक्स बना लेते हैं, साड़े 3 इंच पे एक और निशान लगाऊंगी, इस तरीके से, और अब ये जितना स्पेस बचा है, इसके एक मिडल में निशान लगाऊंगी, तो अब यहां पे तो मैं राउंड कर लोंगी इसको इस तरीके से, यहां तक ही राउंड र लाइन खीच लेंगे, इस तरीके से, तो यह इस तरीके से हम नेक की कटिंग कर लेंगे अंदर से, और यहां से भी छोड़ कर आप इस तरीके से इसकी कटिंग कर लें, तो यह कुछ इस तरीके का हमारा डिजाइन आएगा, तो चलिए अब कुर्ती के पर इसको सेट कर लेते हैं, तो यह कुर्ती हमारी और उल्टा साइड पे रखा हुआ है, तो यह सेंटर से मैंने जो नेक लिया था, महां पे साड़े तीन इंच वे लिया था, तो इस तरीके से निशान लगा लेती हुए, और यह सेंटर में मैंने कट भी लगाया हुआ है, तो इस तरीके से से सैट करके मैं पिन अप कर लोंगी पहले इसको, तो मैंने अच्छे से पिन अप कर लिया इसको, अब हम सिलाई लगाएंगे, तो यह बुक्रम के उपर ही आपको मशीन चल कर लेते हैं, तो इसको मैं अच्छे से करके प्रेस कर लोंगी सबसे कहले, तो मैंने इसको अच्छे से प्रेस करके और इस तरीके से कर लिया है, अब हमें इसमें डिजाइन लगाना है, तो फिर्ट डिजाइन बनाने के लिए मैं इसमें डोरी का यूज करूँगी, तो इस तरीके कि मैंने दो कलर की डोरी बनाईए है, एक की इसी कलर की है और एक वाइट गलर की है, तो चलिए, तो ये पेपर लिया है मैंने, आप निउस पेपर भी ले सकते हैं, तो यह मैं इस तरीके से इसके नीचे रख दूँगी तो इस तरीके से यह हमारा शेफ आ गया है अब हमें यहां पे लगानी है डोरियां तो सबसे पहले जो यह वाइट कलर की डोरी है इसको मैं सवा दो दो इंच की कट कर लूँगी और ये वाली जो डोरी है इसको मैं डे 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 इंचा कट कर लूँगे ग्रीन वाली को चलिए कर लेते हैं तो फ्रेंट्स इस पर हमें इस तरीके से करना है और यहाँ पर इस तरीके से लगा लेंगे तो अब यह वाले तो लग गए हमारे वाइट वाले अब ग्रीन वाले भी हमें इस तरीके से लगाने हैं के अंदर तो इस तरीके से लगाएंगे हम ग्रीन वाले सारे इस तरीके से लगा लेंगे तो इस तरीके से मैनिंग कर लिया है, अब हम कुर्थी पे लगा लेंगे इसको, तो इस तरीके से रखना है, सैंटर भी देखना है हमें कि सही आ रहा है के नहीं, तो इस तरीके से हम सिलाई कर लेते हैं इसके उपर, तो हम मैं क्या करूंगी, पूरे में ही टॉप स्टीच एक बार और लगा लूँगी, तो ये भी पक्का हो जाएगा, दुबारा दो दो सिलाई से, तो आप चाहें तो इस तरीके से भी रख सकते हैं, नैक को, ऐसे भी सुन्दर लग रहा है, पर मैं यहां पर मोतियां लगाना चाहूंगी, तो मोतियां भी लगा लेती हूं, तो चली लगा लेते हैं, तो फ्रेंश बिल्कूल रेडी है हमारा नैक, तो इस तरीके साथ देख सकते हैं, यहां पर मोतियागा लिएंगी, तो फ्रेंश बिल्कूल कम्प्लीट है हमारा डिजाइन, आइब होप क्या आपको पसंद आया हो, और अगर आपको यह डिजाइन थोड़ा पसंद आया हो, प्लीज लाइक का बटन जरूर दबा देना और अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें थाइक्यो पर वोचिए